हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल CivilMantraa में। दोस्तों आज हम एक खास क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या है। क्वेश्चन हमारा है the in-situ dry unit weight of a medium coarse sand used as a subgrade for a highway was 15 kilometre per metre cube. Means दोस्तों यहाँ पे जो हमारा मीडियम कोर्स सैंड यूज किया गया हाईवे के, के लिए, वहाँ पे उसका जो डेंसिटी थी वो है 15 kilometre per metre cube. It was decided to soil improve the mechanical stabilization when 4.8 kilometre of mixture of dry sand, मतलब इसमें दो चीज़ें थी, ड्राई सैंड और silt को ऐड किया गया, उसका वेट हमारा था 4.8 kilometre was added to 1 metre cube of this subgrade, the volume was increase by 18%, उसका वॉल्यूम भी बढ़ गया। Assume that average specific gravity as 2.7 and unit weight of water at 9.8 kN/m, the reduction in the porosity of the soil achieved. अब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे यूनिट यहाँ पे मीटर क्यूब होगा, ये दोस्तों ध्यान दीजिएगा। आइए हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। पहले हम बात करेंगे कोर्स सैंड की जो हमारी यूज की गई। तो यहाँ पे दिया है unit weight of coarse sand, इसको हम इसको राइट डाउन कर लेंगे। यूनिट वेट ऑफ ये हमारा दोस्तों दिया है 15 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए बोला गया है रिडक्शन इन porosity, मतलब कहीं ना कहीं हमको इसकी porosity की आवश्यकता पड़ेगी। आइए हम इसकी पहले porosity निकाल लेते हैं, फिर आगे हम बढ़ते हैं। Porosity हमको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले हम इसका वाइड रेशियो निकालेंगे। वाइड रेशियो निकालना मतलब क्या है, हमारे को यहाँ पे ड्राई डेंसिटी हम मान सकते हैं, ड्राई डेंसिटी दी हुई है, यहाँ बोला गया ड्राई यूनिट वेट, तो यहाँ पे इसको लिख सकते हैं ड्राई यूनिट वेट। अब यहाँ पे गामा डी इक्वल टू हमको पता है G gamma W upon one plus E. अगर हम इस फार्मूले से और कुछ निकालें तो हमारा फार्मूला निकल के आएगा ई इक्वल टू आएगा G gamma W upon gamma D minus one. अगर हम इसको सॉल्व करें दोस्तों तो यहाँ पे जी हमारा दिया है 2.7, गामा डब्ल्यू दिया हमारा 9.81, तो इसको राइट डाउन कर लेते हैं 2.7 मल्टीप्लाई बाई 9.81 अपान गामा डी हमको मिल गया 15 माइनस 1। अगर दोस्तों हम इसको सॉल्व करें तो हमारा वाइड रेशियो निकल के आता है 0.7658। अब हम यहाँ से निकाल सकते हैं क्या, porosity. दोस्तों किसका निकाल रहे हैं, यहाँ पे मान लीजिए ई निकाल रहे हैं। अब यहाँ पे क्या निकालेंगे, एन porosity निकालेंगे तो हमारा हो जाएगा E upon one plus E. Wide ratio हमारा निकल के आया कितना, 0.7658 अपान जब इसमें 1 ऐड कर देंगे तो हो जाएगा 1.7658। तो हमारी जो porosity निकल के आएगी पहले सॉइल की, जो इसके हमारे यहाँ पे हमने यूज किया था, वो आएगी 0.4336। ये हमारी आ गई porosity बिना इम्प्रूवमेंट किए जो हमारी सॉइल की पहले थी। अब हमारी बात आती है यहाँ पे, हमारे पे जब सॉइल में 4.8 किलोन्यूटन का मिक्सचर ऐड किया जाता है तो हम बात करते हैं यहाँ पे after improvement, after improvement of soil.
अब यहाँ पे हम बात करेंगे पर वन मीटर क्यूब की बात करेंगे, पर one metre cube of soil के लिए। पहले अगर बात करें तो हमारा कितना था, अब मैं यहाँ बात करें टोटल हमारा वेट ऑफ सॉइल कितना निकल जाएगा, टोटल वेट ऑफ सॉइल। ये कैसे है दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा। पहले हमारा 15 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब था, किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब था, लेकिन एक मीटर क्यूब के लिए हमारा कितना हो गया 15 किलोन्यूटन प्लस उसके बाद हमने कितना ऐड किया 4.8 किलोन्यूटन, ये टोटल हो गया हमारा 19.8 किलोन्यूटन। दोस्तों हमारा निकल गया टोटल वेट ऑफ सॉइल। लेकिन हमारे पे वॉल्यूम भी चेंज हुई थी। देखो बोला गया यहाँ पे वॉल्यूम में 18% की वृद्धि हो गई थी, इंक्रीजमेंट हुआ था। तो अगर बात करें न्यू वॉल्यूम हमारा कितना आएगा उसकी बात करें तो न्यू वॉल्यूम हमारा आ जाएगा one plus one into eighteen percent की वृद्धि हुई थी जीरो पॉइंट वन एट, ये हमारा निकल के आएगा one point one eight metre cube. मतलब कि दोस्तों अब इसकी हमको डेंसिटी निकालनी पड़ेगी। सॉइल का वेट हमको मिल गया कितना है 19.8 किलोन्यूटन, उसका वॉल्यूम मिल गया न्यू वॉल्यूम कितना one point one eight metre cube. अगर हम इसको निकालना चाहें तो यहाँ पे हम ये निकाल पाएंगे हमारे जो नए सॉइल की वॉल्यूम यूनिट वेट है वो कितना है, तो इसको हम निकाल पाएंगे क्या, गामा डैश इसको बोल सकते हैं हम यहाँ पे। तो ये हो जाएगा हमारा 19.8 अपान 1.18, ये आप समझ पा रहे होंगे। इसको हम सॉल्व करें तो ये आएगा sixteen point sixteen point seven eight kilo newton per metre cube. दोस्तों हमारा हमारे साथ ड्राई डेंसिटी निकल रही है यहाँ पे, क्योंकि ड्राई यूनिट वेट से ही सारा चीज़ काम हो रहा है। हमारा गामा डी निकल गया। अब हम यहाँ से इसको बिल्कुल जैसे पिछला निकाला था इस प्रकार से यहाँ पे हम वाइड रेशियो निकालेंगे। तो वाइड रेशियो निकालेंगे तो दोस्तों ई इक्वल टू हमारा हो जाएगा G gamma W upon gamma D dash minus one. G हमारा हो गया two point seven, gamma W हमारा दिया nine point eight one upon gamma D dash हमारा यहाँ पे निकल गया है सिक्सटीन पॉइंट सेवन एट और ये हमारा हो गया माइनस वन। तो हमारा जो वाइड रेशियो निकल के आया दोस्तों वो यहाँ पे आता है zero point five seven eight, zero point five seven eight, ये हमारा वाइड रेशियो हो गया। इसको हम बोल सकते हैं ई डैश। क्या ये सारे ई डैश चल रहे हैं। अब हम आगे बात करते हैं। आगे बात करने के लिए हम क्या निकालेंगे, यहाँ पे porosity की बात की गई, porosity में कितना रिडक्शन हो रहा है। porosity की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आ जाएगा ईटा डैश, मतलब कि यहाँ पे हो जाएगा E dash upon one plus E dash minus sorry equal E dash हमारा हो गया zero point five seven eight, one plus E dash करेंगे तो हो जाएगा one point five seven eight. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये हमारा निकल आने वाला है zero point three six six five. हमको निकालना है कितना रिडक्शन हुआ, मतलब कि रिडक्शन इन मतलब डेल्टल porosity निकालेंगे तो हो जाएगा एन माइनस एटा, मतलब कि पहले porosity जो थी इनिशियल और लास्ट में जो है उसको माइनस कर देंगे। तो अगर हम बात करें पहले वाली जो थी वो थी हमारी zero point four three three six, हम लिख देंगे zero point four three three six minus last में कितनी बची zero point three six six five.
अब क्या करेंगे, जब इसको हम माइनस करेंगे दोस्तों तो ये हमारा आ जाएगा चेंज इन porosity, वो हमारा आएगा यहाँ पे zero point zero six seven one. अगर इसको परसेंटेज में चेंज करें दोस्तों तो ये हो जाएगा six point seven one percent. दोस्तों इतना हमारा रिडक्शन हुआ किसमें, सॉइल जो आया नया उसके porosity में। दोस्तों इस प्रकार से हमारा ये भी क्वेश्चन सॉल्व होता है दोस्तों। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।